हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल Let's Study India में। और आज हम लोग केमिस्ट्री ऑफ प्रोटीन में आगे बढ़ेंगे और अमीनो एसिड के क्लासिफिकेशन को पढ़ने के बाद हम लोग आज देखेंगे optical activity of amino acid, या हम लोग बोल सकते हैं stereochemistry of amino acid. तो आइए बात करते हैं हम लोग chemistry ऑफ प्रोटीन, जो कि हमारा चल रहा है यूनिट सेकेंड। तो यहाँ पे देखिए दिया गया है optical activity of amino acid, यानी जो अमीनो एसिड का मॉलिक्यूल होगा जिसे हम लोगों ने क्लासिफाई किया था इसके पहले वाले वीडियो में, उसमें हम लोगों ने देखा था इसके एसिडिक नेचर को, बेसिक नेचर को, न्यूट्रल अमीनो एसिड को, और उसके बाद हम लोगों ने बात की थी एसेंशियल और नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड होते क्या हैं। फिर हमें देखिए पढ़ना है इसके ऑप्टिकल एक्टिव नेचर को, यानी optical activity के बारे में। Optical activity का मतलब ये लाइट को किस तरह से रोटेट कराएगा, क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक। इसमें कायरलिटी क्या होती है, असिमेट्रिक कार्बन क्या होता है, तो सभी चीज़ों को आज हम लोग समझेंगे। या हम लोग इसी डिफिनीशन क्या इसी को बोल सकते हैं stereochemistry of amino acid, ठीक। तो यहाँ या तो बोलिए optical activity या Stereochemistry के बारे में हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो बात की जाए अमीनो एसिड के बारे में, तो यहाँ पे देखिए दिया गया है कि amino acid are chiral compound containing at least one chiral carbon atom. तो जितने भी हम लोगों ने अभी तक अमीनो एसिड देखे हैं उसमें कहीं ना कहीं हम लोगों ने देखा होगा कि जो कार्बन है वो कैसा है, कायरल नेचर का। कायरल कार्बन क्या होता है, तो अगर बात की जाए कायरल कार्बन की, तो अगर जैसे मैं अगर एक अमीनो एसिड बनाऊं, जैसे कि हम लोगों ने देखा था लाइसिन, ग्लूटामिक एसिड के बारे में, तो अगर मैं यहाँ पे कोई अमीनो एसिड ड्रा करूं, जैसे अगर मैं यहाँ पे बना दूं लाइसिन, तो लाइसिन में क्या था, एक था NH2 group और उसके बाद CH2 group थे चार, और यहाँ पे जो कार्बन था इसके यहाँ पे जुड़ा हुआ था हाइड्रोजन, यहाँ पे जुड़ा हुआ था COOH और यहाँ पे था NH2 group. तो अगर देखा जाए कि ये जो कार्बन है, इस कार्बन की बात करेंगे, यहाँ पे जो कार्बन लगा हुआ है इस कार्बन से एक तो जुड़ा हुआ है COOH यानी कार्बोक्सिल ग्रुप, एक जुड़ा हुआ है NH2 यानी एमीन ग्रुप, और एक पूरा का पूरा ये क्या है, कार्बन चेन के साथ एमीन ग्रुप जुड़ा हुआ है। इधर लगा हुआ है हमारा हाइड्रोजन एटम, यानी ये जो कार्बन है सेंटर में, इसके चारों तरफ जितने भी ग्रुप्स हैं सभी क्या हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हैं, कोई भी दो ग्रुप हमारा सिमिलर नहीं है। तो ऐसे कार्बन एटम जो क्या हो, सिंगल बॉन्डेड हो, और उस सिंगल बॉन्डेड कार्बन एटम से जितने भी ग्रुप लगे हुए हैं सब क्या हो, डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के हो। तो ऐसे कार्बन को बोलते हैं हम लोग कायरल कार्बन एटम। तो ये हमारा जो अमीनो एसिड है वो कैसा है, कायरल नेचर का है। तो मैक्सिमम जो अमीनो एसिड हमें देखने के लिए मिलेंगे वो चाहे एसिडिक हो, चाहे बेसिक हो, चाहे न्यूट्रल वाले हो, तो मैक्सिमम हमारे क्या होते हैं, वो कायरल नेचर के होते हैं। कुछ इसमें एक्सेप्शन भी है। तो अगर एक्सेप्शन की बात करेंगे तो हमारा जो एक अमीनो एसिड है ये वाला, जिसको हम लोग बोलते हैं ग्लाइसिन, जो कि हम लोगों ने पहले देखा था, ये न्यूट्रल अमीनो एसिड था। तो ग्लाइसिन की अगर बात करेंगे तो जो ग्लाइसिन है ये हमारा इसमें जो कार्बन एटम है वो क्या है, वो कायरल नहीं है। तो इसके स्ट्रक्चर को बना के अभी हम लोग समझेंगे। तो पहले जहां मैक्सिमम चीजें हमारे अमीनो एसिड में वो कायरलिटी को शो करती हैं, यानी अधिकतर जितने भी अमीनो एसिड हैं सभी के सभी क्या है, कायरल नेचर के होते हैं। जैसा कि मैंने बना दिया एग्जाम्पल में लाइसिन का, तो लाइसिन बनाइए, चाहे ग्लूटामिक एसिड को देखिए, सभी में क्या है, कायरल कार्बन हमें देखने के लिए मिल जाएगा। यानी ये कार्बन कैसा होना चाहिए, सिंगल बॉन्डेड। सिंगल बॉन्ड का मतलब चार सिंगल बॉन्ड, यानी sp3 hybridized carbon which containing four different, ठीक, ग्रुप। तो <clears throat> एक एक्सेप्शन भी हमारा यहाँ पे देखिए आता है, ये दिया गया है therefore this show the optical isomerism. तो ये हमारा क्या शो करेगा, ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म। तो देखिए ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म शो करने के लिए पहला कंडीशन तो हम लोगों को पता चल गया कि आ, जो हमारा अल्फा अमीनो एसिड है वो must be chiral in nature, जिसे हम लोग कायरल बोलते हैं या असिमेट्रिक कार्बन भी बोलते हैं। और दूसरी चीज दी गई है यहाँ पे एक्सेप्शन के बारे में, हमारा देखिए जो ग्लाइसिन है वो ग्लाइसिन क्या है, केवल एक ऐसा ही अमीनो एसिड है। अब, अब देखिए इसके अलावा दूसरा कोई एक्सेप्शन नहीं है, केवल और केवल जो ग्लाइसिन होता है वही हमारा कायरल नहीं है, ठीक, बाकी सारे कायरल होते हैं। तो मैक्सिमम सभी कायरल हैं, यही क्या है, केवल एक एक्सेप्शन है जो कि एग्जाम में पूछ सकता है कि कौन से अमीनो एसिड हमारे ऐसे होते हैं जो कायरल नेचर शो नहीं करते हैं। तो वो हमारा क्या है, ग्लाइसिन है। तो इसको ध्यान देके हमें चलना है। अगर मैं इसके स्ट्रक्चर को बनाऊं जो कि इसके पहले वाले में हम लोग देख चुके थे, तो ग्लाइसिन क्या होता है, इसका अगर मैं डायग्राम ड्रा करूं तो यहां पे क्या होता है, सी ओ ओ एच ग्रुप लगा होगा कार्बन एटम के साथ, और एक होगा यहाँ पे एन एच टू ग्रुप, और यहाँ पे भी क्या था, हाइड्रोजन था, और यहाँ पे क्या था, हाइड्रोजन एटम लगा हुआ था। तो हम यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं कि ये कायरल कार्बन नहीं है। ये कार्बन कैसा है, कायरल नहीं है, क्योंकि यहाँ पे दो दो ग्रुप सेम है, ठीक। तो अगर दो ग्रुप अगर सेम आ गए तो ये कायरल नहीं होगा। तो ये हमारा क्या है, एक एक्सेप्शन है जिसको आप लोग यहाँ पे नोट कर सकते हैं। तो ये तुम्हारा देखिए पहला कंडीशन था कि ऑप्टिकल एक्टिव हुआ कि नहीं। तो optical activity के लिए पहला चीज हमें लोग पता चल गया कि कायरल होना चाहिए। सारे अमीनो एसिड कायरल नेचर के हैं केवल ग्लाइसिन को छोड़कर। अब इसके बाद आइए आगे बात करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दिया गया है, ठीक है, alanine and all other amino acid have asymmetric carbon. Asymmetric बोलिए चाहे कायरल बोलिए, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। और दिया गया है at position two the alpha carbon atom for the reason they have optical active and exist the DL. तो अभी बात करेंगे हम लोग डीएल कॉन्फ़िगरेशन की, DL form which are non superimposable mirror image to each other. तो पहला कंडीशन हमें पता चला, चल गया कि जो अल्फा अमीनो एसिड है उसमें एक कार्बन कैसा होना चाहिए, कायरल नेचर का। एक एग्जांपल और देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए दिया गया है एलानिन का, तो एलानिन हमारा एक एग्जाम्पल है।
ठीक, अल्फा अमीनो एसिड का जिसको अगर मैं बनाऊं तो यहाँ पे क्या होगा, एक होगा कार्बोक्सिल ग्रुप, एक होगा एन एच टू ग्रुप, यहाँ होगा एच और यहाँ क्या होगा, यहाँ हो जाएगा सी एच थ्री। तो ये हमारा क्या बन गया, एलानिन। तो ये जो एलानिन है, ये अगर बात की जाए तो ये क्या है, एक न्यूट्रल अल्फा अमीनो एसिड है। न्यूट्रल क्यों है, क्योंकि इसमें हम लोग देख सकते हैं कि जितना एसिडिक ग्रुप है उतना बेसिक ग्रुप भी है, यानी एक कार्बोक्सिल ग्रुप भी यहाँ प्रेजेंट है और एक एमीन ग्रुप भी यहाँ पे प्रेजेंट है। तो दोनों क्या है, इक्वल अमाउंट में हैं, यानी एक एमीन और एक कार्बोक्सिल। तो ओवरऑल ये क्या हो गया, ये न्यूट्रल नेचर का हो गया, क्योंकि ये तो हमारा क्या है, ये न्यूट्रल खुद है, तो इससे कोई मतलब नहीं है, एसिडिक बेसिक है तो नहीं, ये तो कोई फर्क पहुंचाएगा नहीं इसे। तो एक कार्बोक्सिल ग्रुप एक एमीन ग्रुप, तो ये हमारा कैसा है, न्यूट्रल अल्फा अमीनो एसिड है, ठीक। लेकिन इसमें जो कार्बन यहाँ पे बैठा हुआ है ये कैसा है, कायरल नेचर का है, क्योंकि यहाँ पे क्या है, ये ग्रुप अलग, ये ग्रुप अलग, ये भी ग्रुप अलग और ये भी ग्रुप क्या है अलग, यानी चारों के चारों डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के ग्रुप इससे अटैच हैं। तो इस चीज को भी आप लोग नोट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे, आ, इसे बोला जा रहा है कार्बन नंबर टू, यहाँ पे लिखा गया है, आ, alpha alanine, all other amino acid have the asymmetric carbon. Alanine को लिया जाए या बाकी अमीनो एसिड को लिया जाए तो उसमें क्या होता है, असिमेट्रिक कार्बन होता है। तो असिमेट्रिक कार्बन ये है, पता चल गया हमें कौन सा कार्बन असिमेट्रिक है, इसे हम लोग बोल सकते हैं अल्फा कार्बन या कार्बन टू। तो यहाँ पर देखिए दिया गया है at position two the alpha carbon atom. तो इसे हम लोग कार्बन नंबर, अगर इसका मान लीजिए आईपीएससी नाम लिखना हुआ तो हम लोग स्टार्टिंग कहाँ से करेंगे, यहाँ से, क्योंकि इस कार्बन को नंबरिंग करेंगे वन तो ये कार्बन आएगा टू, जो कि क्या है अल्फा कार्बन भी है। तो इसी की बात कर रहा है कि यही क्या है, असिमेट्रिक कार्बन है। फिर देखिए दिया गया है for this reason they are optical active in nature. तो ये क्या है, ऑप्टिकल एक्टिव नेचर का है। तो पहला कंडीशन हमारा यही है कि कायरल कार्बन होना चाहिए। उसके बाद अगर बात की जाए डीएल कॉन्फ़िगरेशन की, तो यहां पे देखिए एक चीज और लिखा गया है, D and L form which are non superimposable mirror image to each other. तो अगर इसके हम लोग डीएल फॉर्म की बात करें तो आइए इसको हम लोग पहले डिटेल में समझते हैं कि डीएल फॉर्म आखिर में है क्या। तो पहले इतना चीज हम लोग समझ लें। तो आइए देखिए बात करते हैं हम लोग डीएल कॉन्फ़िगरेशन की, कि डी फॉर्म क्या होता है अल्फा अमीनो एसिड में और एल फॉर्म क्या होता है और डी और एल का मतलब क्या है। तो यहाँ पे देखिए दिया गया है when carboxyl group is written at the top, यानी जब हम लोग कोई भी अमीनो एसिड बनाएंगे उसमें कार्बोक्सिलिक एसिड को हम लोग कहाँ लिख दिया, कार्बोक्सिल ग्रुप को मैंने लिख दिया इधर टॉप पे, यानी सी ओ ओ एच यहाँ पे लिख दिया। फिर दिया गया है the D form refer to isomer with NH2 group at the right side of the carbon atom. Similarly, L form is the isomer which is NH2 group on the left side of the carbon atom. यानी मैं अगर कोई भी अल्फा अमीनो एसिड बनाऊं और उस अल्फा अमीनो एसिड में मैं पहले क्या करूं, यहाँ पे जो कार्बोक्सिल ग्रुप है उसे सबसे ऊपर लिख दूं, फिर उसके बाद मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ कार्बन एटम, और मान लेते हैं यहाँ पे कोई भी ग्रुप लगा हुआ है उससे मतलब नहीं है, और यहाँ मैंने लगा दिया हाइड्रोजन, बचा क्या है NH2 group. तो अगर NH2 group होगा राइट साइड में, NH2 group किधर है, राइट साइड में, तब इसे बोलेंगे डी फॉर्म, यानी इसे बोलेंगे डी अल्फा अमीनो एसिड। अगर यही NH2 group मैं लेफ्ट साइड में लिख दूं और यहां पे क्या लगा दूं आर, यहां पे एच, तो इसे बोलेंगे एल अल्फा अमीनो एसिड। तो यही हमारा क्या होता है डीएल नेमिंग। तो डीएल नेमिंग जो होगा वो डिपेंड करता है हमारा NH2 group पे, यानी NH2 group अगर राइट में होगा तो इसे बोलेंगे डी अल्फा अमीनो एसिड। तो ये क्या बन गया डी अल्फा अमीनो एसिड। अगर NH2 group right में होगा, सॉरी लेफ्ट में, तो इसे बोलेंगे एल अल्फा अमीनो एसिड। तो जो डीएल नेमिंग है वो डिपेंड करता है NH2 group किस साइड में लगा हुआ है। तो इसको पहले करिए नोट, ठीक। तो अगर इसकी बात की जाए यहाँ पे तो ये देख सकते हैं हम लोग कि ये एक दूसरे का मिरर इमेज भी है। तो अगर मैं यहाँ पे मिरर लगा दूं और इसको इधर रख दूं तो ये क्या होगा, ऐसा इसका इमेज बनेगा। तो ये दोनों एक दूसरे का मिरर इमेज है। इसमें ये कार्बन कैसा है, कायरल नेचर का है, क्योंकि चारों ग्रुप अलग अलग लगे हुए हैं। तो पहला कायरलिटी है इसमें, एक दूसरे के मिरर इमेज हैं और नॉन सुपर इम्पोजिबल है। तो ये सभी चीजें अगर किसी कंपाउंड के अंदर पाई जाती हैं तो वो क्या होता है, ऑप्टिकल एक्टिव नेचर का होता है। तो यहाँ पे हम लोग इसे देख सकते हैं। अगर मैं इस मॉलिक्यूल को इसके ऊपर यहाँ पे क्या करूं, सुपर इंपोज कराना, इसको उठा के इसके ऊपर रखेंगे तो ये वाला ग्रुप चला जाएगा इधर और ये वाला ग्रुप चला जाएगा इधर, यानी एक दूसरे पर सुपर इम्पोजेबल नहीं है। यानी दोनों सुपर इम्पोज का मतलब क्या होता है, जो अगर दोनों सेम सेम ग्रुप क्या हो एक दूसरे के ऊपर ओवरलैप कर जाए, तो ऐसा तो यहाँ पे होगा नहीं। अगर इसे उठा के इस पे रखा जाए तो ये NH2 group के ऊपर आ जाएगा आर के ऊपर, और इस NH2 के ऊपर ये वाला आर आ जाएगा, तो इसे बोलते हैं हम लोग नॉन सुपर इम्पोजिबल। तो कंडीशन हमें ध्यान देना है, पहला चीज कायरलिटी होना चाहिए, यानी कायरल कार्बन एक होगा। दूसरा mirror image to each other, जो कि हम लोग डीएल नेमिंग से देख सकते हैं, डी और एल एक दूसरे क्या है, मिरर इमेज है। और तीसरी चीज हमें ध्यान देना है, क्या होना चाहिए, non super imposable, non super imposable.
ठीक है, नॉन सुपर इम्पोजिबल यानी दूसरे के ऊपर क्या हो, सुपर इम्पोज ना करें। तो इतनी चीजें हमें ध्यान देनी है किसी भी अमीनो एसिड के ऑप्टिकल नेचर को समझने के लिए। तो ये हमारा है। तो ये हम लोगों ने समझ लिया डी और एल हो क्या है, ये केवल एक नेमिंग है। अगर बात की जाए डी का मतलब क्या होता है, तो डी का मतलब होता है डेक्स्ट्रो, डेक्स्ट्रो का मतलब क्या होता है राइट, यानी ये राइट किसको दिखा रहा है एन एच टू को। और एल का मतलब क्या होता है लीवो, लीवो मतलब होता है लेफ्ट, यानी एन एच टू जब लेफ्ट में रहेगा उसे बोलेंगे एल। फिर देखिए यहाँ पे कुछ और चीजें दी गई हैं जो कि मैंने बता दिया है, फिर से आगे बार देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए जो दिया गया है एक चीज, the letter D and L refer to only relative configuration. ये क्या है, एक केवल और केवल कॉन्फ़िगरेशन है, यानी इसके पोजीशन को एन एच टू ग्रुप के पोजीशन को बताने के लिए ये केवल दिया गया है डी और एल नेमिंग। यानी ये क्या होता है, ये एक कॉन्फ़िगरेशन होता है कि डी कॉन्फ़िगरेशन है कि एल कॉन्फ़िगरेशन है, इसका कोई भी रोटेशन से लेना देना नहीं है। तो यहाँ पे हम लोग एक चीज देख सकते हैं, तो ये क्या दिखाता है, केवल और केवल रिलेटिव कॉन्फ़िगरेशन को बताता है around the asymmetric carbon atom, यानी असिमेट्रिक कार्बन एटम के किधर एन एच टू ग्रुप लगा हुआ है। उसके बाद दिया गया है most of the naturally occurring amino acid are L configuration. तो ये हमें ध्यान देना है कि ज्यादातर जो अमीनो एसिड हमें नेचुरली मिलते हैं वो क्या होते हैं, एल वाले होते हैं, डी वाले बहुत कम देखने के लिए मिलते हैं। उसके बाद देखिए हमारा जो नेक्स्ट पॉइंट है वहां बात किया जा रहा है DL configuration does not deal with direction of optical rotation. तो यही हमारा क्या है मेन चीज है जो कि हम लोग को यहाँ समझना, जो मैंने पहले ही बताया था कि जो डी और एल है ये केवल और केवल एक क्या है, कॉन्फ़िगरेशन है। ये अमीन ग्रुप के पोजीशन को दिखाने का एक तरीका है। एमीन राइट में होगा तो डी, अमीन लेफ्ट में होगा तो एल। इसका कोई optical rotation से लेना देना नहीं है। ऐसा नहीं है कि डी होगा तो राइट में घुमाएगा लाइट को, एल होगा तो लेफ्ट में घुमाएगा लाइट को। तो लेफ्ट और राइट में घुमाने वाला काम जब हम लोग बताएंगे तो वहां पे क्या शो करेंगे, प्लस साइन और माइनस साइन को। तो यहाँ पे हमें ये समझना है कि ये जो डीएल है वो डायरेक्शन को नहीं दिखाता है, ठीक है, optical rotation के। ठीक, अगर हमें डायरेक्शन की बात करनी होगी तो डायरेक्शन ऑफ, ठीक है, अल्फा अमीनो एसिड या डायरेक्शन को हम लोग कैसे दिखाएंगे, प्लस साइन से, तो जिसे बोलेंगे हम लोग डेक्स्ट्रो रोटेटरी अमीनो एसिड, और दिखाएंगे हम लोग माइनस साइन से तो बोलेंगे लीवो रोटेटरी अमीनो एसिड। यानी अगर हमें दिखाना होगा कि जो अमीनो एसिड है वो प्लेन पोलराइज लाइट को किस डायरेक्शन में रोटेट करा रहा है, तो अगर वो अमीनो एसिड चाहे डी हो चाहे एल हो, वो अगर लाइट को क्लॉकवाइज घुमाएगा यानी राइट साइड में घुमाएगा तो उसे बोलेंगे हम लोग प्लस या small D alpha amino acid. अगर वो लेफ्ट साइड में घुमाएगा उसे बोलेंगे माइनस या small L alpha amino acid. तो ये जो हमारा जो स्मॉल और डी और स्मॉल एल होता है वो प्लस और माइनस से भी हम लोग डिनोट कर सकते हैं, लेकिन जो कैपिटल डी और कैपिटल एल है उसका रोटेशन से कोई लेना देना नहीं है। वो क्या है, केवल और केवल हमारा एक कॉन्फ़िगरेशन है।
जैसे अगर मैं बात करूं, हमारे पास कोई अल्फा अमीनो एसिड है और ये हमारे पास क्या है, कोई प्लेन पोलराइज लाइट है, जिसको हम लोग इस तरह से दिखाते हैं, ठीक, जो कि हम लोग क्या करें ग्लूकोज वाले चैप्टर में भी देख चुके थे ऐसा। ये हमारा क्या है, पीपीएल, जिसे बोलते हैं हम लोग प्लेन पोलराइज लाइट, जो यूनिडायरेक्शनल होता है। तो अगर इसको किसी कंपाउंड के सॉल्यूशन से अमीनो एसिड, मान लीजिए यहाँ पे सैंपल है अमीनो एसिड का, इसमें से अगर मैं पास कराऊं तो अगर ये सैंपल जो अमीनो एसिड इसके अंदर रखा हुआ है, अगर वो इस लाइट को क्लॉकवाइज घुमा दिया, यानी इस डायरेक्शन में रोटेट करा दिया, ठीक, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डी, यानी स्मॉल डी, ठीक है। ये कौन सा है फॉर्म है, डी फॉर्म, या इसे हम लोग बोलेंगे प्लस फॉर्म है। अगर ये लाइट को घुमा दिया एंटी क्लॉकवाइज इस तरीके से, तो इसे बोलेंगे हम लोग एल फॉर्म या माइनस फॉर्म। तो ये वाला स्मॉल डी और स्मॉल एल क्या दिखाता है, रोटेशन को। Capital D capital L rotation को नहीं दिखाता है, वो क्या है, केवल और केवल एक नाम है। तो इस चीज को कर लीजिए नोट। देखिए फिर हम लोग बात करेंगे, यहां पे देखिए एक पॉइंट और दिया गया है कि amino acid obtained in a laboratory synthesis are generally optically inactive, यानी जो भी हम लोग अमीनो एसिड को, ठीक है, लैब में बनाते हैं या ठीक है, लैब में हम क्या करते हैं, एक्सपेरिमेंट के थ्रू बनाते हैं, तो वो जनरली क्या होता है, हमारा ऑप्टिकल इनएक्टिव नेचर का होता है। तो ऑप्टिकल इनएक्टिव नेचर का है तो वो क्यों है, तो अगर उसकी बात की जाए तो यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं ये दिया गया है, this is due to the formation of racemic mixture. अब रेसमिक मिक्सचर क्या है, तो यहां पे हम लोग बात करेंगे। रेसमिक मिक्सचर का मतलब क्या होता है, जिसमें डेक्स्ट्रो और लीवो दोनों फॉर्म हमारे क्या हो, प्रेजेंट हो। यानी ऐसा अल्फा अमीनो एसिड, अगर मैंने मान लीजिए कोई अमीनो एसिड लेबोरेटरी में बना दिया, ठीक है, एक्सपेरिमेंट के थ्रू मैंने बनाया अल्फा अमीनो एसिड, और उस अल्फा अमीनो एसिड के अंदर डी वाले भी कुछ है और कुछ एल वाले भी हैं, यानी इक्वल अमाउंट में डी फॉर्म भी है और एल फॉर्म भी, यानी ऐसे भी अल्फा अमीनो एसिड प्रेजेंट है जो लाइट को क्या कर रहे हैं, राइट में घुमा रहे हैं, और कुछ ऐसे हैं जो लाइट को लेफ्ट में घुमा रहे हैं, यानी डी और एल दोनों फॉर्म प्रेजेंट हैं। तो उस अल्फा अमीनो एसिड को जिसमें दोनों प्रेजेंट है उसे बोलेंगे रेसमिक मिक्सचर। तो रेसमिक मिक्सचर में दोनों हैं, तो लाइट को कुछ मॉलिक्यूल घुमाना चाह रहे हैं राइट में और उतने ही मॉलिक्यूल लाइट को घुमाना चाह रहे हैं लेफ्ट में, तो ओवरऑल वो कहीं नहीं घूमेगा, तो ये कैसा हो जाएगा, ऑप्टिकल इनएक्टिव नेचर का हो जाएगा, यानी लाइट को घुमा ही नहीं रहा है तो क्या हो जाएगा, ऑप्टिकल इनएक्टिव हो जाएगा। तो यहां पे दिया गया है the optical rotation of an alpha amino acid depend upon the pH of solution, ठीक है, न्यूट्रल सॉल्यूशन मोस्ट ऑफ, ठीक है, तो न्यूट्रल सॉल्यूशन मस्ट बी, ठीक है, तो उसका जो पीएच कितना होगा, सात हो जाएगा। यानी जो रेसमिक मिक्सचर अगर हम लोग लेंगे तो लाइट को नहीं घुमा पा रहा है, तो उसको हम लोग चेक कैसे करेंगे, उसका पीएच निकालेंगे। तो अगर पीएच आ गया सेवन, तो सेवन का मतलब न्यूट्रल है, तो वो हमारा हो जाएगा रेसमिक मिक्सचर या हमारा न्यूट्रल अल्फा अमीनो एसिड हो जाएगा, ठीक है, जो कि हम लोग एक्सपेरिमेंटली, ठीक है, बनाते हैं लेबोरेटरी में। तो ये यहाँ से हम लोग चीज़ों को देख सकते हैं। तो <clears throat> दो तरह के अल्फा अमीनो एसिड हमें मिलेंगे, ठीक है, जैसा कि हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया। ये हमारे पास क्या है, कोई अल्फा अमीनो एसिड है जिसमें से मैंने लाइट पास करा दिया, कौन सा, प्लेन पोलराइज लाइट। तो ये जो अल्फा अमीनो एसिड इसके अंदर रखा गया है, ये लाइट को रोटेट नहीं करा पा रहा है, यानी लाइट एज इट इज यहाँ से क्या हो रहा है, निकल रहा है जैसे था। तो इसको बोलेंगे क्या है, रेसमिक मिक्सचर है। इसके अंदर डी वाले भी हैं और एल वाले भी है, यानी इसका जो पीएच होगा वो भी क्या होगा, सात के राउंड आएगा, जो कि न्यूट्रल का होता है। तो यही चीज हमारे यहाँ पे दिया गया है। तो जनरली हम लोग जो बनाते हैं वो क्या होता है, ऑप्टिकल इनएक्टिव नेचर का होगा। इसे बोलेंगे कि ऑप्टिकली इनएक्टिव है, यानी लाइट को घुमा ही नहीं पा रहा है। हमें पता होगा कि जो अमीनो एसिड लाइट को क्लॉकवाइज घुमाते हैं उसे बोल देंगे हम लोग डी फॉर्म, एंटी क्लॉकवाइज यानी घुमाएंगे उसे बोलेंगे एल फॉर्म, यानी वो क्या है, ऑप्टिकल एक्टिव नेचर के थे, यानी ये नहीं घुमा पा रहा है, यानी ये क्या है, ऑप्टिकल इनएक्टिव नेचर का है, जो कि जनरली यहाँ ज़्यादातर देखने के लिए मिलता है। तो ये हमारा था ऑप्टिकल एक्टिव नेचर, या इसे बोलते हैं हम लोग स्टाइक्यो या stereochemistry of alpha amino acid. इसके बाद हम लोग बात करेंगे अल्फा अमीनो एसिड का सॉल्यूशन बनाएंगे, सॉल्यूशन में जाने के बाद वो किस तरह से बिहेव करता है, ज्यूटर आयन क्या होता है, आइसोइलेक्ट्रिक पॉइंट्स क्या होता है, तो इन सभी चीज़ों को हम लोग आगे पढ़ेंगे। तो इस वीडियो को यहीं पे करते हैं समाप्त। Thank you.